Hello everyone, welcome back to my channel Honey Life and Style and myself Honey. And friends, आज जो फेशियल मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ स्टेप बाय स्टेप बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बता रही हूँ, जो आप इजीली घर पे भी कर सकते हो और बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। तो आज जो मैं Facial kit यूज़ कर रही हूँ वो है Lotus radiant gold facial kit. इस Facial kit में फोर स्टेप को फॉलो करना होता है, cleansing scrub, activator, massage cream and mask. इसमें क्लेंजर अलग से नहीं दिया होता है, क्लेंजर स्क्रब एक साथ होता है, इसलिए मैं अलग से क्लेंजर लेकर कोई भी ब्रांड का आप क्लेंजर ले सकते हो और उससे मैं अपने फेस को, स्किन को क्लीन करती हूँ। तो आप कोई पे भी कर रहे हो या खुद अपने फेस पे कर रहे हो तो अलग से भी क्लेंजर लेके आप क्लीन कर लोगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा, या फिर आप अपने फेस को अच्छे तरीके से वॉश करके डायरेक्ट फिर इस किट को यूज़ कर सकते हो। इस वीडियो में मैं बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपसे शेयर करूंगी, जो भी आप जब भी फेशियल करोगे तो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। तो दो से तीन मिनट तक अपने फेस को क्लेंजिंग मिल्क से क्लीन करिए, उसके बाद अच्छे तरीके से वेट वाइप से अच्छे से फेस को क्लीन कर लीजिए पानी की हेल्प से। तो इससे क्या होता है कि आपके पूरे मेकअप रिमूव हो जाते हैं और आपका स्किन रेडी हो जाता है। तो Lotus Radiant Gold का फर्स्ट स्टेप हम फॉलो करेंगे जो है क्लेंजिंग स्क्रब का। तो इसे पूरे फेस पे आपने अप्लाई कर लेना है, इनफैक्ट अपने आईज पे भी अप्लाई कर लेना है। हमें स्क्रब नहीं करना आईज के पास, पर इसकी जो भी बेनिफिट है वो आपके आईज पे भी मिले, आपके अंडर आईज पे भी डार्कनेस होती है तो उसमें बेनिफिट मिलता है। तो आपने यूज़ कर लेना है अपने नेक पे और अपने पूरे फेस पे। अब नेक से स्क्रब करना स्टार्ट करना है। याद रखें टोनर या फिर पानी अच्छे क्वांटिटी में आपने लेना है जब भी आप स्क्रब करो तो, और कभी भी अपने पाम का यूज़ नहीं करना है, अपने फिंगर और फिंगर टिप्स का यूज़ करना है जब भी आप स्क्रब करते हैं। स्क्रब बहुत जेंटल होना चाहिए, अपने स्किन पे हार्श नहीं होना है जब भी आप स्क्रब करते हैं तो। तो हर Facial kit के अलग-अलग स्टेप्स होते हैं, किसी में चार स्टेप्स को फॉलो करना है, जैसे अभी Lotus Radiant Gold का कर रहे हैं उसमें चार स्टेप को फॉलो करना होता है, किसी में सिक्स स्टेप को फॉलो करना होता है, किसी में टेन स्टेप को, किसी में फाइव स्टेप्स को। पर आपको स्ट्रोक सही ढंग से लेना है। जो मैं स्ट्रोक्स आपको दिखा रही हूँ, अगर आप उस तरीके से करते हो तो आपका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा और आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा ग्लो आएगा, आपकी स्किन यूथफुल नज़र आएगी। तो जब हम स्क्रब करते हैं ना तो हमारे जितने भी स्किन के डेड सेल होते हैं, इम्प्योरिटीज़ होती है, जितने भी ये हमारे जो लाइफ स्टाइल है, इतने डर्ट पॉल्यूशन होते हैं, वो सबको ये अच्छे तरीके से क्लीन करता है हमारे इनर लेयर तक। तो घर पे टू डेज़ वीक में आपने स्क्रब ज़रूर लेना चाहिए, अच्छे तरीके से स्क्रब करना चाहिए। दो से तीन मिनट तक आपने स्क्रब करना है अपने स्किन की।
आप टीनेजर्स हो या टीनेजर से अबव हो, सबके लिए स्क्रब कंपलसरी है, तो वीक में आपने टू बार स्क्रब तो लेना ही लेना है। स्ट्रोक्स आप ध्यान से देखें, क्योंकि मैंने कोई भी वीडियो में फास्ट नहीं किया है वीडियो को, जैसे मैंने किया बिल्कुल सेम आपसे शो कर रही हूँ। तो आपने दो से तीन मिनट का स्क्रब करने के बाद उसके ऊपर ही आपने स्टीम देना है। स्टीम हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कंपलसरी है, क्योंकि ये हमारे डेड सेल को इनर लेयर तक रिमूव करता है। जितने भी हमारे वाइट हेड है, ब्लैक हेड होते हैं, उसको ये बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही वीक बना देता है। जब आप कभी भी, जब इस तरीके के आप देख सकते हो मशीन आपको मिल जाएंगे, ये scruber machines होता है जो आपके वाइट हेड ब्लैक हेड को ये सब को रिमूव कर देता है और आपके स्किन को क्लीन कर देता है। मतलब सेवेंटी परसेंट लोग होते हैं जिनके वाइट हेड ब्लैक हेड होते ही होते हैं, जैसे मुझे वाइट हेड काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो वैसे आपको मिल जाएंगे। तो इस टाइप का आपको पिन भी मिल जाता है जो नॉर्मल बहुत ही कम रेंज में मिल जाता है। आप पिन भी ले सकते हो white head black head remover, या फिर आप इस टाइप का अगर लेते हो scruber तो ये भी काफ़ी बेस्ट वर्क करता है, क्योंकि ये पेनलेस होता है, बिल्कुल भी आपको पेन नहीं होता और सारे वाइट हेड और ब्लैक हेड ईजिली निकल जाते हैं। और फेस पे भी देखते होगे कि कभी-कभी वाइट वाइट से हो जाते हैं, तो वो भी इससे निकल जाता है, सारे वाइट वाइट से दाने से। तो मैं स्टीम के साथ ही scruber का यूज़ कर रही हूँ। आप अगर चाहोगे तो पहले टॉवेल से अच्छे तरीके से अपने फेस पे स्टीम ले लीजिए, टॉवेल को निचोड़ लीजिए गर्म पानी में और अपने फेस पे रखकर, अगर आपके पास steamer नहीं है तो। और उसके बाद भी आप कोई भी पिन होता है जो आपके वाइट हेड ब्लैक हेड निकालने वाला होता है, आप उससे भी कर सकते हो। घर पे आप ऐसा कर सकते हो। तो टेन मिनट का आपने स्टीम लेना चाहिए। ये आपके पोर्स को भी बहुत ही ज़्यादा खोल देता है, जिससे आपके सांस ले पाए आपकी स्किन, और बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। सेकेंड स्टेप तो करेंगे जो है एक्टिवेटर का। तो फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद हमें एक्टिवेटर यूज़ करना है, पूरे फेस पे और नेक पे इसे अप्लाई कर लीजिए। तो इस एक्टिवेटर से आपने अच्छे तरीके से मसाज देना है, ऐसा मसाज देना है कि ये आपकी स्किन में अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए। तो जब भी आप मसाज करते हैं तो अपने नेक से स्टार्ट करा कीजिए। नेक पे अच्छे तरीके से मसाज लेने के बाद अपने चिन को मसाज दिया कीजिए, फिर अपने चिक पे आएंगे, चिक पे अच्छे तरीके से मसाज देंगे, फिर नोज़ पे, नोज़ पे अच्छे से मसाज देने के बाद हमें फोरहेड तक जाना है। इस तरीके से आपको मसाज करना है अपने पूरे फेस का। आप बस स्ट्रोक्स को ध्यान से देखते चलिए और जब भी आप कभी भी फेशियल करते हो तो वीडियो को लगा लो। जब आप घर पे कर रहे हो तो मेरे कई सारे सेल्फ फेशियल के भी वीडियो हैं, अगर आप सेल्फ फेशियल कर रहे हो तो भी आप किसी के भी, जिसके भी आपको पसंद है, आप उसके वीडियो लगा सकते हो। और फिर आप फेशियल जब करोगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से होगा और आपको कोई भी डिफ़िकल्टीज नहीं होगी।
फेशियल करते समय बस ये याद रखना कि जितने भी आप फेशियल के स्ट्रोक्स यूज़ कर रहे हो वो अपवर्ड डायरेक्शन में होने चाहिए, सर्कुलर मोशन में होना चाहिए। ये नहीं कि आप कोई उल्टा डायरेक्शन ले लो, उससे आपके फेस पे हार्म भी कर सकता है। इसलिए आपको जो भी फेशियल का जो स्ट्रोक्स होता है वो बिल्कुल सावधानी से लेना चाहिए। आपको कोई भी स्ट्रोक्स नहीं पता तो आप सिर्फ सर्कुलर मोशन का यूज़ करो, आप अपवर्ड डायरेक्शन का फेशियल करो जो आपकी फेस अपलिफ्ट हो। तो देख सकते हो अच्छे तरीके से जो एक्टिवेटर था वो पेनिट्रेट हो चुका है स्किन में। तो अब यहाँ पे हम थर्ड स्टेप को फॉलो करेंगे जो है मसाज क्रीम का। तो इसे पूरे फेस पे अप्लाई कर लीजिए, अपने पूरे नेक पे अप्लाई कर लीजिए और फिर आप थोड़ा सा रोज़ वाटर ले लें या फिर टोनर ले लीजिए और नेक से मसाज करना स्टार्ट कर दीजिए। और जो हमारा मसाज होगा ना वो रिलैक्सिंग वाला होगा और आपने नेक से स्टार्ट कर लेना है मसाज करना, नेक से अपवर्ड डायरेक्शन में आते जाना है, मतलब अपने चिन पे, चिक पे, नोज़ पे, फोरहेड पे, जैसे मैंने अभी एक्टिवेटर में बताया वैसे ही आपने स्टार्ट करना है मसाज करना। मसाज करने से हमारे स्किन को काफ़ी ज़्यादा रिलैक्समेंट फील होती है, स्ट्रेस दूर होती है और हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा ग्लो आता है, हमारी स्किन यूथफुल होती है, जो फाइन लाइन रिंकल्स होते हैं वो रिड्यूस होता है और हमारी स्किन अपलिफ्ट होती है। तो हमारे जो टीनेजर्स हैं उनकी काफ़ी क्वेरी होती है कि हमें क्या करना चाहिए अपने स्किन के लिए। तो आपने हमेशा क्लीन अप लेना चाहिए। क्लीन अप सिर्फ 15 मिनट का होता है और जो, जो हमारे टीनेजर्स होते हैं उनकी स्किन तो बहुत ही सेंसिटिव होती है और हमेशा पिंपल्स एक्ने होते रहते हैं क्योंकि वो एज ऐसा है। तो आपने भी हमेशा अपने फेस को क्लीन रखना चाहिए क्योंकि अगर आप उस समय से अपने फेस पे ध्यान नहीं दोगे तो आगे चलकर और ज़्यादा आपका फेस ख़राब होगा। तो आप घर पे भी ये फॉलो कर सकते हो, जैसे अच्छे तरीके से अपने फेस को वॉश कर लो। वॉश करने के बाद आपने स्क्रब यूज़ कर सकते हो, अच्छे तरीके से टू मिनट का स्क्रब कर लो और उसके बाद आप चाहो तो स्टीम ले सकते हो और अपने वाइट हेड ब्लैक हेड को रिमूव कर सकते हो क्योंकि टीनेजर्स में वाइट हेड ब्लैक हेड भी बहुत ज़्यादा होते हैं। और उसके बाद सीधे डायरेक्ट आपने फेस पैक को यूज़ कर लेना है, बस इतना आपको करना है। और जो टीनेजर्स से अबव है, मतलब जो 25 ईयर्स से अबव हैं, उनको फेशियल लेना ज़रूरी है। तो ये आप वन मंथ में कर सकते हो और 25 अबव अगर क्लीनअप लेना चाहते हैं तो वो 15 डेज़ में क्लीनअप ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको मेरी अभी तक अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर देना और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, क्योंकि यहाँ आप मेकअप क्लासेस, ब्यूटी क्लासेस के सारे वीडियो देख सकते हो और बहुत ही अच्छे तरीके से सब कुछ सीख सकते हो। और आपके एक लाइक करने से मुझे काफ़ी ज़्यादा एप्रिसिएशन मिलता है, जिसकी वजह से मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आप सबके लिए लाते रहती हूँ। तो आप लोग ज़रूर लाइक और कमेंट किया करो।
तो आप मसाज के स्ट्रोक्स अच्छे से देखते चलो, ये सिजर मसाज है और इसे इस तरीके से करते हैं। और जो भी मैं स्ट्रोक्स दिखा रही हूँ, आप सबका नाम अलग अलग होता है, आप देखते चलो अभी कि आपको करना किस तरीके से है। और अभी बहुत ही जल्दी में फिर से मैं स्टार्ट करने वाली हूँ फुल beautician course और full make professional makeup classes. तो जल्दी से फिर ज़रूर सब्सक्राइब कर लो क्योंकि काफ़ी अच्छा आगे वीडियो आने वाला है। आप सब काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हो मेरे ब्यूटी क्लासेस को, इसलिए मैंने दोबारा स्टार्ट किया है ब्यूटी क्लासेस, जो मैं नेक्स्ट वीक से आना स्टार्ट हो जाएगा मेरे सारे वीडियोस, और आप सब बहुत अच्छे तरह से घर पे भी सीख सकते हो beautician course and professional makeup classes. तो मसाज हमेशा 15 से 20 मिनट तक का तो होना ही चाहिए, जब तक जितने भी आपने क्रीम अप्लाई किए हैं वो आपके स्किन में अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब ना हो जाए तब तक आपने अच्छे तरीके से मसाज देना है। तो ये सारे रिलैक्समेंट वाले स्ट्रोक्स हैं, इससे काफ़ी ज़्यादा रिलैक्समेंट फील होता है, साथ में स्ट्रेस भी दूर होती है। तो सब कुछ ऐसा करने के बाद आपने यूज़ करना है जो फोर्थ स्टेप्स है हमारा, जो फोर्थ स्टेप है वो है लोटस गोल्ड मास्क। तो इसे पूरे फेस पे आपने अप्लाई करना है, अपने पूरे नेक पे अप्लाई करना है और ये वन यूज़ के लिए ही है ये Facial kit. तो आपको इस तरीके से पूरा Facial kit एक पर्सन पे ही करना है और इसमें जो और भी सारे हैं बॉक्सेस, तो एक एक पर्सन पे एक एक बॉक्सेस को आप यूज़ कर सकते हो। इसका सिंगल भी आप ले सकते हो। तो जब ये मास्क 80% तक ड्राई हो जाए, 80% ड्राई होने के बाद आपने कोई भी वाइप को इस तरीके से फेस पे रखना है और डैप डैप करना है अपने स्किन पे। अगर आप डायरेक्ट हटाते हो तो वो आपके स्किन को खींचता है, आपका फेस अच्छे तरीके से नहीं क्लीन हो पाता और वो सही प्रोसेस नहीं है। तो इस तरीके से हमेशा अपने फेस को आप क्लीन कीजिए। तो देख सकते हो कितना अच्छा रिजल्ट आया है और कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना। So till then bye bye.